जय हिंद, Ram Ram. तो अगला टॉपिक, मतलब अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप कमेंट कर दो, और जो भी डाउट हो आपके वो एक एक डाउट लिख दो, क्योंकि यहाँ पे सारे डाउट्स आपके हम एक एक दिन में क्लियर करने वाले हैं। देखो तो आज का जो डाउट है वो है दौड़ते समय सांस फूलने की समस्या, रीजन क्या है, और चार डाउट जो है वो ये। सबसे पहला आता है एंजाइटी की वजह से। हमने एक बार आपको एक वीडियो में कहा भी था, ये उनके साथ ज़्यादा होता है जो लोग पहले दिन रनिंग के लिए जा रहे होते हैं। मान लो आज आपका पहला दिन है, आप ग्राउंड पे गए तो दिमाग में एक टेंशन होती है कि किस तरीके से हम परफॉर्म करेंगे, कितना हम दौड़ पाएंगे। 75 टेंशन लेके आप ग्राउंड पे जब जाते हो तो एंजाइटी होती है, आपको एक टेंशन बनी रहती है दिमाग में, जिसकी वजह से आपकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम बिल्कुल 100% है कि होगी ही होगी। और ये होती है शुरुआत के 8 से 10 मिनट। तो अगर आपका पहला दिन है, आपको पहले दिन शुरुआत में ही सांस फूलने की समस्या हो रही है, तो मेरी एक एडवाइस है कि आप 10 से 15 मिनट अपने आप को दो, उसके बाद चीज़ें नॉर्मल होने लगेंगी। शुरुआत के 10-15 मिनट आप जब ग्राउंड पे जाते हो, ग्राउंड को समझो, थोड़ा बहुत वॉक कर लिया या स्ट्रेचिंग, जो भी वर्कआउट आप शुरुआत में हल्का फुल्का करना है 10 से 15 मिनट वो कर लिया, तो इसके बाद जब आप रनिंग करने जाओगे तो उतनी दिक्कत आपको नहीं होगी जितनी आपको ग्राउंड में आते ही हो रही थी। पहला डाउट क्लियर। दूसरा है, एक वीडियो में हमने बहुत पहले, लगभग 2 साल पहले एक वीडियो में बताया था कि चने के पानी से। अब देखो चने का पानी क्या होता है बेसिकली, जब आप चना खाते हो तो उसमें जो न्यूट्रिशन, जो भी उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू होती है, जब आप रात भर उसको सोक करके रखते हो तो जो पानी होता है वो सारी न्यूट्रिशन वैल्यू एब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब उस पानी में आ जाती है। अब चने में क्या क्या चीज़ें हैं इसके बारे में बताने की जरूरत है नहीं, क्योंकि आपको सब पता है। जैसे कि हम बात करें प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, मतलब जितने भी माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं सारे आपको मिल जाते हैं। आपकी डाइजेशन के लिए अच्छा है, आपकी बॉडी में आयरन के लेवल को मेंटेन रखता है, ब्लड शुगर के लिए भी अच्छा है, सारी चीज़ों के लिए एक बढ़िया ऑप्शन है आपके पास। तो सांस फूलने की समस्या से इसका क्या कनेक्शन है? देखो पानी अगर आप ये पीते हो तो सांस फूलने की समस्या से डायरेक्ट कनेक्शन तो नहीं है, लेकिन एक बेनिफिट यहाँ पे ये है, सर्दियों में मत पीना ये पहले बता दे रहे हैं। एक बेनिफिट यहाँ पे ये है कि जब आप चने का पानी पीते हो तो उसमें जो मिनरल्स होते हैं वो आपको अंदर से इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपको अंदर से मजबूत बनाते हैं। और अंदर से जब आपको मजबूत बनाएंगे तब आप ग्राउंड में ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर पाओगे। और जब ग्राउंड पे आप बेहतर अपना 100% दे दोगे तो उससे बेनिफिट, उसका बेनिफिट ये होगा कि आपका जो ब्रीदिंग कंट्रोल है वो आएगा आपके पास। जैसे कि मान लो आप 1 घंटे वर्कआउट करने में आपकी सांस फूल जा रही थी, तो आप जब आप वर्क करोगे डेली, उस वर्कआउट पे फोकस करोगे, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि 1 घंटा 15 मिनट, 1 घंटा 20 मिनट, इस तरीके से आपकी टाइम लिमिट बढ़ती जाएगी, तो आपकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम कई हद तक सॉल्व हो जाएगी। तो चने का पानी आप जरूर ऐड कर सकते हो, अभी नहीं, थोड़ा मौसम सही होने तो अभी सर्दियाँ हैं तो अभी तो नुकसान कर जाएगा। जब हम इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो और बनाने वाले हैं चने के पानी के ऊपर, ठीक है। ये हो गया आपके 2 डाउट। तीसरा हमारा डाउट है कि इलेक्ट्रॉल का क्या बेनिफिट होता है। देखो इलेक्ट्रॉल किस लिए हम लोग पीते हैं, जब हमारी बॉडी काम करती है या हम बहुत इंटेंस कुछ वर्कआउट करते हैं जिसमें बहुत फोकस लगता है, तो उसमें हम लॉस करते हैं अपने electrolyte, sodium, potassium, calcium, ये सब, ठीक है। तो ये 5 इलेक्ट्रोलाइट्स जब हम हमारी बॉडी से जाते हैं तो उससे ही होता यह है कि हमारी मसल्स थकने लगती हैं, हमारी मसल ड्राई होने लगती है, सोर होने लगती है, हमारी वीक पड़ने लगती है, मतलब ऐसा लगता है कि हम कमज़ोर पड़ रहे हैं, जिससे कि क्या होता है कि हार्ट पे प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा पड़ने लगता है, क्योंकि सोडियम आपकी बॉडी से जा चुका होता है, वाटर आपकी बॉडी से निकल रहा होता है। तो क्या होता है, जब हार्ट पे प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा तो वो जल्दी जल्दी ब्रीथ करेगा, ठीक है, जल्दी जल्दी ब्रीथ करेगा। और जब हार्ट जल्दी ब्रीथ करता है तो उसका रीज़न यहाँ पे ये हो जाता है कि हमारी जो हार्ट पे लोड ज़्यादा पड़ता है तो हमें लगता है हमें जल्दी जल्दी सांस लेनी पड़ रही है और हमें सांस फूलने की समस्या हो रही है। तो इलेक्ट्रॉल क्या करता है, इलेक्ट्रॉल आपके इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करता है आपकी बॉडी में, आपके फ्लूइड जो कि आपका पानी के, जैसे कि आप पेशाब करते हो, मतलब कि यूरिन करते हो, उसके बाद आपका पसीना जो निकलता है, तो इन सब से आपकी बॉडी से वाटर बाहर जा रहा है और जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो भी बाहर जा रहे हैं। और ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉल आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स के स्टोर को बैलेंस करता है। तो ये काम होता है, इसकी वजह से इसका भी काफ़ी हद तक बेनिफिट मिल सकता है। ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी तब कहीं जाके आप इस लेवल पे पहुंच पाओगे, कोई एक चीज़ आपको इफेक्ट डायरेक्ट नहीं देगी। अच्छा, आखिरी पॉइंट जो है, जो हम आपसे कहेंगे कि आपको डेली करना चाहिए, वो क्या है, आप जब भी सुबह उठते हो, ठीक है, तो खाली पेट गर्म पानी और शहद का इस्तेमाल जरूर करो। अब इसको क्यों इस्तेमाल करना हम वो समझाते हैं आपको। कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो श्वास नली होती है, जहाँ से आप सांस लेते हो, या हमारे गले में कहीं पे संक्रमण होने लगता है, ठीक है, तो जब आप कभी शहद पानी या नींबू पानी इस तरीके का लेते हो तो संक्रमण खत्म होता है, जिससे कि हमें ब्रीदिंग में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। और जो भी हमारा जैसे कि डस्ट हो गई, डस्ट एलर्जी होती है, किसी को, किसी को कुछ प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से नौसिया इस तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है, तो वो इन सब चीज़ों से दूर करता है। तो आप कोशिश करो कि डेली शहद और गर्म पानी सुबह जरूर पियो, इससे बहुत हद तक आपको बेनिफिट मिलने वाला है। अब मल्टीविटामिन इसमें भी क्या हेल्प करेगा वो भी हम बता देते हैं। देखो, मल्टीविटामिन में होते हैं बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, मतलब कि विटामिन्स आपके सारे हो गए, आयरन, पोटेशियम, ये सब सारी चीज़ें होती है। और मल्टीविटामिन क्या करता है कि आपके अंदर अगर कोई भी डेफिशिएंसी हो रही विटामिन की तो वो पूरी कर देता है। अब आप जब वर्कआउट कर रहे हो, मान लो आपको कोई चोट लग गई, ठीक है, आपको चोट लग गई तो वो जल्दी हील नहीं कर पाते हो आप, उसकी वजह से क्या दिक्कत होती है कि आप बहुत दिन तक बेड पे पड़े हो, फिर आपका स्टेमिना जा रहा है, फिर ये सब दिक्कतें होते होते कहीं ना कहीं ये इफेक्ट सांस फूलने पे भी पड़ता है। तो आपको क्या करना है, डेली एक कैप्सूल मल्टीविटामिन का अपने ब्रेकफास्ट के बाद जरूर ऐड करना है। बहुत ही ज़रूरी है मल्टीविटामिन का एक कैप्सूल सुबह अपने ब्रेकफास्ट के बाद ऐड करो। तो ये सारे पॉइंट जब आप एक साथ मर्ज करोगे, जब सारे पॉइंट आप एक साथ देखोगे, तब जाके आपको सांस जो अपनी ब्रीथ है उस पर कंट्रोल आ जाएगा और बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम हो रही थी सांस लेने में वो बहुत हद तक कम हो जाएगी। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, सांस फूलने की समस्या हमेशा के लिए कभी ख़त्म नहीं होती है और वर्कआउट तो आपको अपना डेली करना ही है, उसके ऊपर हम कुछ नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं कल फिर एक और डाउट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।